नमस्कार दोस्तों, मैं बिट्टू ठाकुर स्वागत करता हूं आप सभी का B Talk Hindi में। दोस्तों, अगर आप अपने ऑफिस के लिए एक revolving chair लेना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को कंटिन्यू देखें। आज मैं एक revolving chair रिव्यू करने वाला हूं। अगर आपका भी ख्याल है कि आप भी एक revolving chair लेना चाहते हैं तो बने रहेगा हमारे साथ, देखते रहेगा B Talk Hindi. दोस्तों, आज जो मैं revolving chair अनबॉक्स और रिव्यू करने वाला हूं उसे मैंने अमेजॉन से परचेज किया है और खास बात यह है कि ये एक अमेजॉन का ही ब्रांड है, सोलिमो। जी हां, सोलिमो की ये हाई बैक आप देख सकते हैं, इस यही चेयर है जिसे मैंने परचेज किया है। ये एक हाई बैक चेयर है और इसके साथ हमें हेडरेस्ट भी मिल जाता है। इसी चेयर का मैं फुल रिव्यू करने वाला हूं, तो चलिए फटाफट इस चेयर को मैं अनबॉक्स करता हूं और उसके बाद करेंगे हम इसका फुल रिव्यू।
तो चलिए फटाफट दोस्तों इस बड़े से बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। एक खाली बॉक्स है, इसमें कुछ भी नहीं है, शायद पैकिंग के लिए दिया है। ये चेयर हमें अलग अलग पार्ट में देखने को मिलती है, इसे सिर्फ असेंबल करना होता है, बहुत ईजी है असेंबल करना। ये इसके अलग अलग पार्ट है, इसका व्हील पैड है और ये हमें इसकी सीट देखने को मिल जाती है। साथ के साथ इसका जो चेयर का बैक पार्ट है वो भी अलग से इस बॉक्स में हमें देखने को मिलता है। इतना ही सामान इस बॉक्स में है और एक मैनुअल है। फटाफट मैं बबल रैपिंग हटा के इसे असेंबल करता हूँ इस चेयर को। इस चेयर की बिल्ड क्वालिटी बहुत बहुत ज़्यादा बढ़िया है, अच्छी क्वालिटी के फैब्रिक से इसे बनाया गया है और जो इसका हाइड्रोलिक जैक है ये भी बहुत बढ़िया हाई क्वालिटी का है और डेढ़ सौ के जी की इस चेयर की कैपेसिटी है। डेढ़ सौ के जी तक आप इस पर लोड कर सकते हैं। हाइड्रोलिक जैक को लगाने के बाद इसके साथ एक एल की हमें देखने को मिल जाता है। इस एल की से आप इसे ईजिली असेंबल कर सकते हैं। इसमें इसमें जितने भी जो स्क्रू दिए हैं इन्हें खोल के आप जो ये बैक पैनल है इसे अपनी सीट के साथ, जो सीट है इसके साथ एडजस्ट करें और जो एल की है इसके थ्रू आप स्क्रू को टाइट कीजिए। लगभग हमारी जो चेयर है वो आधी असेंबल हो चुकी है। एक बार मैं फिर कहना चाहूँगा, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है बहुत लाजवाब है। तीन साल की हमें कंपनी की तरफ से वारंटी देखने को मिलती है और मैं तो वैसे लास्ट चार महीनों से इसे यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत स्मूथ है, बहुत मज़ा आता है इस पे बैठने का। लगभग ये हमारी अब 80% असेंबल हो चुकी है। अब सिर्फ आर्म जो इसके हैं ये लगाने को बचते हैं और आर्म लगाने के बाद ये पूरी तरह से हमारी जो चेयर है रेडी हो जाती है। सिटिंग के लिए आप इस पे आराम से बैठ सकते हैं।
अगर आपको ये चेयर लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे ईजिली परचेज कर सकते हैं। अभी वीडियो में बने रहिएगा आप, ये तो खाली इसका अनबॉक्सिंग और असेंबलिंग पार्ट था, वीडियो में बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा, तो वीडियो में आप बने रहिएगा। आगे बहुत जानकारी आपको इस चेयर के बारे में मिलने वाली है। लगभग असेंबलिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है, अनबॉक्सिंग भी आपने पूरी देख ली, तो चलिए अब और जानते हैं इस चेयर के बारे में।
दोस्तों Revolving chair की अनबॉक्सिंग आपने देख ली। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप मैश चेयर क्यों ले। ये एक मैश चेयर है, इसमें पीछे हमको कोई गद्दी नहीं देखने को मिलती, यहाँ एक नेट होती है, एक मैश होता है। इसका कंफर्ट लेवल बहुत सारे लोगों को लगेगा कि यार गद्दी से कम कंफर्ट लेवल इसका होगा, तो मैं कहना चाहूंगा अगर आपकी सिटिंग ज्यादा टाइम की है, 8 से 12 घंटे आपको चेयर पे बैठना है, या फिर आप एडिटिंग करते हो, या फिर आपका म्यूजिक प्रोडक्शन का काम है, तो आप बॉस चेयर ना लेके एक मैश चेयर ले। अगर आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं, कोई वर्क कर रहे हैं, तो भैया वहां पे आलस नहीं आना चाहिए। अगर आप बॉस चेयर लेते हैं तो वहां पे भैया बहुत ज्यादा आलस आ जाता है। अगर गर्मियों के दिन है तो बहुत ज्यादा पसीना भी पड़ जाता है उस बॉस चेयर में जिसमें वो मोटी गद्दी होती है, और आलस तो बहुत ज्यादा पड़ जाता है, काम से आपका ध्यान हट जाएगा और आपको नींद बहुत जल्दी उस चेयर पे बैठ के लग जाएगी। इसलिए अगर आप क्रिएटिव कुछ करना चाहते हैं, क्रिएटिविटी करना चाहते हैं और लंबे टाइम के लिए आप सिटिंग करना चाहते हैं, तो हमेशा मैश चेयर लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो चेयर मैं रेकमेंड कर रहा हूं, जो मैं बता रहा हूं, जिसका मैं आज रिव्यू वीडियो बना रहा हूं, आप इसी चेयर को लें। अपने बजट के अकॉर्डिंग जो चेयर आपको बेस्ट लगती है उस चेयर को आप परचेज करें। मैश चेयर की अब मैं बात करूं, बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैश चेयर की जो नेट है वो बहुत जल्दी फट जाती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी जो मैश होती है, जो नेट होती है, बहुत बहुत हैवी ड्यूटी मैश इसमें यूज की गई है। खासकर मैं अगर इस चेयर की बात करूं, बहुत हैवी ड्यूटी मैश इसमें यूज किया गया है। पिछले 4 महीनों से मैं इस चेयर को कंटिन्यू चला रहा हूं, कंटिन्यू इस पे बैठ रहा हूं। इसके ना मैश को कुछ हुआ, ना जो इसकी गद्दी है ना उस गद्दी को कुछ हुआ। अगर इस चेयर की मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो भैया लाजवाब बिल्ड क्वालिटी है। अमेजॉन की तरफ से हमें 3 साल की वारंटी भी मिलती है इस चेयर के साथ। इसका जो हाइड्रोलिक है बहुत जबरदस्त है और इसके जो व्हील है बिल्कुल भी आवाज नहीं करते, साइलेंटली ये रन होते हैं। इधर से उधर अगर हम चेयर को घुमाएं तो बिल्कुल भी हमें आवाज सुनने को नहीं मिलती है। साथ के साथ सेमी स्लीपर है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। आप इसे इस तरह से देखिए, आप इस पे आराम से सो भी सकते हैं। दोस्तों इसका जो हेडरेस्ट है इसे भी हम एडजस्ट कर सकते हैं इस तरह से।
जहां पे आपको कंफर्ट लगता है आप वहां पे इसे एडजस्ट कर सकते हैं। इसके जो आर्म है वो टू डी है, आप इसे अप डाउन कर सकते हैं और गो बैक मतलब आगे पीछे कर सकते हैं। कंफर्ट लेवल बहुत जबरदस्त है, बिल्ड क्वालिटी बहुत जबरदस्त है और सबसे ज्यादा जबरदस्त है भैया इसका प्राइस। मुझे ये सिर्फ पचपन सौ रुपए की ये चेयर मिली थी। मैंने इसे जो दीपावली की सेल लगती है उसके आसपास खरीदा था सिर्फ पचपन सौ रुपए में। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो अपनी आप डील देखते रहिए। रोज इस पे डील लगती है, कभी ये छह हजार की होती है तो मैं ये कहूंगा कि सात हजार तक ये सबसे बेस्ट revolving chair है। अपनी लोकल मार्केट में आपने जरूर चेक कर लेना, हो सकता है इससे बेटर चेयर आपको मिल जाए। लेकिन ऑनलाइन की मैं बात करूं तो ऑनलाइन भैया सबसे बेटर चेयर हमें यही देखने को मिलती है। एक तो इसके साथ हमें तीन साल की वारंटी मिलती है, उसके बाद इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी है और हैवी ड्यूटी मटेरियल इसमें यूज किया गया है। मैश से लेके प्लास्टिक तक जो भी इसमें यूज किया गया है वो बहुत हैवी ड्यूटी यूज किया गया है, तभी तो कंपनी तीन साल की वारंटी इसके साथ हमें दे रही है। और किसी भी तरह की ये आवाज नहीं करती। जैसे ही आप घूमेंगे इस चेयर पे तो कोई एक्स्ट्रा नॉइस आपको सुनने को नहीं मिलता। आप साइलेंटली वर्क कर सकते हैं अपना, और कोई भी इसके अंदर हमें शेक देखने को नहीं मिलता। ऐसा नहीं कि खड़खड़ की आवाज करे या फिर घूमते हुए हमें हल्का सा शेक मिले, कुछ भी नहीं है। बिल्कुल स्मूथली ये घूमती है, स्मूथली ये पीछे होती है, आगे होती है। बढ़िया, आप जब आप थक जाएं तो थोड़ा सा पीछे आप इस पे सो सकते हैं। हमारी बैक को बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलता है इस चेयर पे। दोस्तों इस चेयर को अगर आप परचेज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इसे परचेज कर सकते हैं। और भी कंपनियों की आपको चेयर मिलेगी, लेकिन मैं कहूंगा कि सबसे बेस्ट चेयर मुझे यही लगी। मैंने बाकी कंपनियों की चेयर भी परचेज करके देखी, लेकिन उनकी बिल्ड क्वालिटी मुझे उतनी मस्त नहीं लगी। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।